हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। BA 3rd year में अंतरराष्ट्रीय राजनीति पर हमारा सेशन दोस्तों चल रहा था, जिसके अंतर्गत हम चर्चा कर रहे थे शक्ति संतुलन की। तो पहले वाले भाग में दोस्तों, पहले वाले भाग में अभी तक हमने कुछ साधनों पर चर्चा की थी और वहीं से हमारा सेशन छूट गया था। कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम, अ, स्टार्ट हो चुकी थी, तो, अ, क्लास पूरी करप्ट होती उससे पहले ही हमने सेशन को बंद कर दिया था। इससे हुआ क्या कि जितना हमने आप लोगों को पढ़ाया था लगभग 40-45 मिनट वो समय बच गया। अन्यथा अगर सिर्फ 2 मिनट और अगर क्लासेस बंद नहीं करते तो दोस्तों पूरा लेक्चर करप्ट हो जाता और वो यूट्यूब पर अपलोड भी नहीं हो, कंप्लीटली अपलोड नहीं हो पाता, है ना। तो, अ, जो जो लोग Live देख रहे थे वो तो देख पाते, बट उसके बाद में वो सेशन आगे नहीं चल पाता, उसको कोई और उसको देख नहीं पाता। तो इस कारण से मजबूर होकर के उस वाले पार्ट को वहीं बंद करना पड़ा, रोकना पड़ा था। तो दोस्तों उसी का ये सेकंड पार्ट है जिसमें हम, अ, उसका बचे हुए हिस्से पर बात करेंगे, ठीक है ना। तो मेरे प्यारे दोस्तों एक बात और बता दूं आप लोगों को, अगर आप में से कोई ऐसे स्टूडेंट है जो बीए, बीएससी, बीकॉम कर रहे हैं या एलएलबी कर रहे हैं या बीए एलएलबी कर रहे हैं और आपके सिलेबस में अंतरराष्ट्रीय वाला टॉपिक है, सब्जेक्ट है और उसमें शक्ति संतुलन वाला टॉपिक है, तो बिल्कुल आप भी निश्चिंत होकर के उसी प्रकार से हमें फॉलो कर सकते हैं जैसे BA 3rd year वाले स्टूडेंट कर रहे हैं। क्लियर है? तो दोस्तों पूरे विस्तार के साथ में इस टॉपिक को हम कवर कर रहे हैं आप लोगों के लिए, शक्ति संतुलन वाले को। आपकी जो सीरीज है ना, छोटी-छोटी वो पब्लिकेशन वाली सीरीज, उसमें, अ, इतना लेंदी मतलब पूरे डिटेल में नहीं मिलेगा, बुकों में मिल जाएगा, बुक्स में मिल जाएगा, बट आपकी जो पब्लिकेशन की सीरीज आती है उसमें पूरा डिटेल में टॉपिक नहीं मिलता है। और फिर हम वही कंफ्यूज होते हैं कि सीरीज से पढ़कर जाते हैं, एग्जाम में क्वेश्चन कुछ और आता है, जैसे शक्ति संतुलन, तो शक्ति संतुलन की, अ, व्याख्या या अर्थ मान लीजिए, अर्थ और, अ, उसको स्थापित करने के साधन तो हमारी नोट्स में दिए गए हैं, है ना, लेकिन उसकी विशेषताएं नहीं है, उसके महत्व नहीं है, उसके गुण दोष नहीं है, लाभ हानि क्या होती है, ये सारी बातें हमें नोट्स में पढ़ने को नहीं मिली और क्वेश्चन वहीं से उठकर आ जाता है, तो फिर हम कंफ्यूज हो जाते हैं और फिर घर आकर के बोलते हैं कि यार ये तो आउट ऑफ सिलेबस था, है ना, आउट ऑफ सिलेबस था। तो ऐसा नहीं होता है, थोड़ा सा बुक की तरफ भी थोड़ी दृष्टि डाल लीजिए करें कभी समय रहे तो, है ना। चलिए तो दोस्तों, लेकिन यहां पर आपके, अ, सभी टॉपिक पूरे विस्तार से ही मिलेंगे। अच्छा, इसका फर्स्ट यूनिट आज के सेशन से कंप्लीट हो जाएगा और मैं आपको बता दूं इससे पहले वाले भाग में अगर आप लोगों ने नहीं देखा है ना, तो मैं फिर से बोल रहा हूं, सिर्फ आप लोगों के लिए ना, मेरा इसमें कोई फायदा नहीं है, सिर्फ आप लोगों के लिए है कि शक्ति संतुलन वाले टॉपिक को अगर कंप्लीट समझना है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, इसकी प्लेलिस्ट खोलिए अंतरराष्ट्रीय राजनीति की, उसमें इसका पहला भाग मिल जाएगा लेक्चर नंबर 5 के नाम से, उसको देखिए पहले। तो वहां पर हमने पूरी बेसिक सी बातें की है कि शक्ति संतुलन है क्या, इसका अर्थ क्या होता है, इसकी परिभाषाएं भी देखी, इसकी विशेषताएं भी देखी कि क्या विशेषताएं हैं। इसके अलावा हम अभी तक इसको स्थापित करने के कुछ साधनों पर, लगभग 2 साधन पर हम डिस्कस कर भी चुके थे। तीसरे साधन से हमारी क्लास रुक चुकी थी, तो वो तीसरे साधन से अंतरराष्ट्रीय स्तर पर शक्ति संतुलन स्थापित करने के जो साधन है, पद्धतियां हैं या विधियां हैं, उसमें से जो बचा हुआ पार्ट था उसको भी कंप्लीट करेंगे। और साथ ही साथ में जो दो बिंदु आपको दिख रहे हैं, आवश्यकता इसकी किसकी, शक्ति संतुलन स्थापित करने की क्या आवश्यकता है, क्यों करें, है ना, ये पॉइंट भी हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। इसके अलावा शक्ति संतुलन के क्या गुण हैं और क्या दोष है, इसको भी हम यहाँ पर आज के इस सेकेंड पार्ट में देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम को गवाए अब सीधे अपने सेशन की ओर मूव करते हैं, जिससे हमारा पूरा कंसेप्ट क्लियर होता चले। चलिए, सबसे पहले तो मैं आप लोग फिर से रिपीट कर रहा हूं कि दो साधन पर हम चर्चा कर चुके थे, शक्ति संतुलन स्थापित करने की विधियां कहें या पद्धतियां कहें या साधन कहें, दो साधनों पर हमारी चर्चा हो चुकी थी। ये तीसरे साधन पर हमारी क्लास किसी कारण से अटक गई थी। दो मिनट और अगर क्लास को कंटिन्यू कर लेते ला कल वाले सेशन में तो पूरी क्लास ही करप्ट हो जाती और यूट्यूब पर वो कंप्लीटली अपलोड नहीं हो पाती। इस कारण से क्लास को पहले ही रोक करके उसे स्टॉप करना पड़ा, ठीक है ना, तो इसलिए अचानक से क्लास को रोकना पड़ा था। चलिए दोस्तों, तो बात करेंगे हम उस साधनों को कंटिन्यू करते हुए तीसरे साधन की, कि इस तीसरे साधन के माध्यम से किस प्रकार से हम अंतरराष्ट्रीय स्तर पर शक्ति संतुलन को स्थापित कर सकते हैं। तो वो तीसरा साधन है दोस्तों संधियां। जी हां, कुछ राष्ट्र ऐसे होते हैं दोस्तों जो निर्बल होते हैं, मतलब कि अपने शत्रु राष्ट्र की अपेक्षा कम शक्तिशाली होते हैं, है ना। तो वो कम शक्तिशाली राष्ट्र क्या करता है दोस्तों, अब डायरेक्ट तो अपने शक्तिशाली शत्रु पर अटैक कर नहीं सकता, तो उसके लिए वो क्या करता है, उसके लिए क्या करता है, किसी शक्तिशाली राष्ट्र से समझौता कर लेता है। उसी को हम यह संधि बोलते हैं, समझौता बोल दीजिए, मित्रता बोल लीजिए, कुछ भी बोलिए, अंततः उसे हम संधि ही बोलेंगे, है ना। तो संधि कर लेता है, संधि करके अन्य राष्ट्रों से संधि कर कर करके और फिर वो अपने शत्रु राष्ट्र पर अटैक करेगा। इससे क्या होगा, उसकी शक्ति शक्ति जो है वो दोनों की संतुलित हो जाएगी, एक बैलेंस हो जाएगी शक्ति, ठीक है ना। तो इस प्रकार से भी कुछ राष्ट्र अपनी शक्ति को अपने शत्रु राष्ट्र से बैलेंस करने के लिए भी अन्य राष्ट्रों से जो है वो संधि कर संधि का सहारा लेते हैं, ठीक है ना। उसके संधि करने के बाद में फिर अपने शत्रु राष्ट्र को वो चुनौती देते हैं या उस पर अटैक करते हैं। क्लियर है? तो इस प्रकार से भी शक्ति संतुलन के लिए संधियों की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। और इसके अलावा दोस्तों संधि जो है इसके दो रूप हो सकते हैं, रक्षात्मक संधि भी हो सकती है, रक्षा करने के लिए भी संधि हो सकती है। जैसे कोई राष्ट्र इसके लिए संधि करे कि आप जो मेरा, जैसे कि कोई मान लेते हैं कोई छोटा राज्य है, कोई शक्तिहीन राष्ट्र है, तो वो अन्य शक्तिशाली राष्ट्र के साथ में संधि करेगा, उसे मित्रता करेगा, कहेगा कि भाई जब भी मेरा विपरीत समय आए तो मेरी रक्षा करने के लिए आप खड़े रहोगे, है ना। तो एक इस प्रकार की रक्षा करने के लिए संधि होती है और एक आक्रामक संधि होती है। आक्रामक मतलब क्या कि अगर मैं किसी पर अटैक करूं तो उस अटैक में आप भी मेरा साथ देंगे। तो दो प्रकार की संधि होती है, याद रखिएगा, है ना, रक्षात्मक भी होती है और आक्रामक भी होती है, ठीक है ना। चलिए, तो दोनों से ही क्या होता है, दोनों प्रकार की संधियों से शक्ति संतुलन स्थापित होता है, दोनों शक्तियों, दोनों प्रकार की संधियों से।
है ना। क्योंकि ले देकर के संधि मतलब क्या हो रहा है भाई, एक शक्तिशाली राष्ट्र और एक निर्बल राष्ट्र दोनों आपस में मिल, मिल रहे हैं। वो निर्बल राष्ट्र क्यों मिल रहा है? क्योंकि उसका शत्रु शक्तिशाली राष्ट्र है, तो उसके साथ में अपनी शक्ति को बैलेंस करने के लिए, अपनी पावर बैलेंस करने के लिए, है ना। तो इसके लिए अभी आपको एक प्यारा सा एग्जांपल देता हूं पाकिस्तान के लिए। पाकिस्तान हमेशा चीन की गोद में क्यों बैठा रहता है? उसको ऐसा लगता है, तो वो शक्ति संतुलन इस अपना शक्ति संतुलन करने के लिए ही चीन की गोद में जाके बैठा हुआ है, है ना, क्योंकि वो भारत को अपना शत्रु मानता है, जबकि ऐसा है नहीं है, है ना। शत्रु उसकी हरकतों के कारण ही भारत उसका शत्रु है, है ना। तो भारत को वो अपना शत्रु मानता है और वो ये भी मान जानता है अच्छे से कि भारत उससे कई गुना ज्यादा शक्तिशाली है, तो डायरेक्ट वो आमने सामने आकर लड़ाई नहीं लड़ सकता, इसलिए वो क्या करता है, अन्य राष्ट्रों के साथ संधि करने का प्रयास करता है और अन्य राष्ट्रों के साथ भी वो मुंह की खाता है, वो एक अलग टॉपिक है, वो हमारे इसका नहीं है। तो कुल मिलाकर के कहने का अर्थ ये है कि जो कम शक्तिशाली राष्ट्र होते हैं वो अपने शक्ति का बैलेंस करने के लिए, अपनी पावर का बैलेंस करने के लिए संधि जैसे हथियारों का, संधि जैसे साधनों का सहारा लेते हैं। आई होप क्लियर होगा दोस्तों, ठीक है ना। अब थोड़ा सा इसे जो व्याख्या लिखी गई है, जो लिखा है ना ये डिस्क्रिप्शन, इसको पढ़ लेते हैं तो आपका डाटा भी ये क्लियर होता चलेगा। मैं इसको पढ़कर भी दोस्तों आपको इसलिए बताता हूं ताकि जब आप आगे चल के जब नोट्स डाउनलोड करके रिवीजन करें इससे, तो कहीं ऐसी शब्दावली ना आ जाए जो आपको उलझा दे, है ना। तो जब कोई राष्ट्र अपने शत्रु राष्ट्र से कमजोर होता है, वह अन्य शक्तिशाली राष्ट्र से संधि करके वो शक्ति संतुलन स्थापित करके और फिर वो अपनी शक्ति, जो शत्रु होता है उसको चुनौती देता है। शक्ति जो है, जो संधि होती है दोस्तों, ये रक्षात्मक भी होती है और आक्रामक भी होती है, आक्रामक भी होती है, ठीक है ना। दोनों से ही शक्ति संतुलित स्थापित होता है। तो संधियां कम समय के लिए भी होती है और लंबे समय के लिए भी होती है। क्लियर है? बस इतना ही डाटा इसके अंदर याद रखना है। अगला है दोस्तों, फूट डालो और शासन करो। फूट डालो और शासन करो, बहुत प्यारा कंसेप्ट है ये भी, शक्ति संतुलित करने का, शक्ति संतुलित अंतरराष्ट्रीय स्तर पर शक्ति संतुलित करने का फूट डालो शासन करो की नीति भी बहुत प्यारी है। कैसे? अब इसमें राष्ट्र जो है किस प्रकार से इसका सहारा लेते हैं, तो दोस्तों इसमें इस प्रकार से सहारा लिया जाता है कि जब कोई राष्ट्र, जब कुछ राष्ट्र मिलकर के एक समूह बनाते हैं, है ना, एक ग्रुप बना लेते हैं, वो ग्रुप बना करके, जैसे कि गुट बना रहे हैं, गुट बना लिया, मान लेते हैं कि कुछ राष्ट्र मिलकर के गुट बना लिए, गुट बना करके फिर वो चाहे कि किसी राष्ट्र पर जो है ना अब हमला कर दिया जाए, उसे जीत लिया जाए, एक विश्व विजय की कामना भी उनके अंदर जागृत हो सकती है इस प्रकार का गुट बनाने से। तो ऐसे में, ऐसे में जो जिस राष्ट्र को लगता है कि मुझे इस इन राष्ट्रों से खतरा है, तो वो राष्ट्र क्या करता है कि जो गुट के जो अन्य सदस्य है वो ये देखता है कि यार किस किस सदस्य को मैं तोड़ सकता हूं, है ना। तो एक राष्ट्र को से मिलेगा, उससे बातचीत करेगा, उसे अन्य राष्ट्रों के प्रति भड़काएगा, जो उसके ग्रुप के हैं, जो उस गुट के हैं, उनके विपरीत में भड़काएगा, है ना। तो इस प्रकार से भड़काने से क्या होगा कि वो ग्रुप धीरे धीरे बिखरने लग जाएगा, टूटने लग जाएगा, है ना। तो ये होता है, है ना, रेल में होता है, क्योंकि जो दो गुट है, जो अमेरिकी और सोवियत दोनों गुट रहे हैं ना, इन दोनों गुटों ने ये फूट डालो की नीति अपनाई है, दोनों गुटों ने अपनाई है। इधर अमेरिकी गुट भी सोवियत गुट में फूट डालने का प्रयास हमेशा से करता रहा, उसके भी राष्ट्र बिखेरता रहा। उसे सोवियत गुट भी जो है निरंतर यही प्रयास करके और जो उसका गुट है अमेरिकी गुट, उसको तोड़ने का प्रयास करता रहा। तो ये फूट डालो की जो नीति है ना, ये बहुत ही कारगर नीति होती दोस्तों। और बेसिकली सिर्फ अंतरराष्ट्रीय राजनीति में ही नहीं, ये तो हम अपनी रियल लाइफ में भी तो फॉलो करते हैं, रियल लाइफ में भी तो फॉलो करते हैं इस चीज को, है ना, कि फूट डाल दी, जो दोनों दोस्त हैं उनको दोस्ती तोड़ तोड़वा दी, तो उससे क्या हो, उसकी पावर आधी हो गई, कम हो गई, है ना, वो अकेला हो गया और अकेले होने के बाद में उस पर हमला करके और जो है उस पर फतेह हासिल कर ली, होता है ना ऐसा। तो यही होता है फूट डालो और शासन करो की नीति दोस्तों, फूट डालो और शासन करो। तो ये पूरा एक वाक्य है, फूट डालो शासन करो, लेकिन ये फूट डालने की जो नीति है ये हर जगह अप्लाई होती है, हर जगह अप्लाई होती है। तो इस नीति के माध्यम से भी शक्ति को संतुलित किया जा सकता है। आई होप क्लियर होगा, ठीक है ना। तो चलिए दोस्तों इसको पढ़ लेते हैं एक बार, जिससे आपका ये बचा कंसेप्ट भी और क्लियर हो जाए। ओके, भेद नीति अर्थात की फूट डालो वाली नीति शक्ति संतुलन स्थापित करने का एक साधन है। कम ताकतवर राष्ट्र अपने शत्रु राष्ट्रों में फूट डालने का डालने का प्रयास करते हैं, जिससे वे आपस में मिल ना सके, है ना, जो ताकि वो आपस में मिल ना सके और वो एक दूसरे में कमजोर पड़ जाए। आज जो महाशक्तियां हैं एक दूसरे के गुट में फूट डालने का प्रयास करती है। दैट्स ऑल, कुछ भी समझाने जैसा डाटा नहीं है, एकदम सिंपल भाषा में है, है ना। बस आप फोकस ही कीजिए कि आप जो मैं व्यवहारिक रूप से समझाने का प्रयास कर रहा हूं ना, उसको व्यवहारिक रूप से समझते चलिए बस, क्योंकि डेटा तो बहुत ही इजी लैंग्वेज में दोस्तों, इसमें कोई डिफिकल्टीज नहीं है, कुछ भी ऐसा नहीं है जो समझ आने लायक ना हो, ठीक है ना। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों, इसका लास्ट वाले जो साधन है वो है मध्यवर्ती राज। मध्यवर्ती राज क्या होते हैं, अब जरा थोड़ा सा इसको भी देख लीजिए। मध्यवर्ती राज का मतलब होता है, जैसे आपने देखा ना, ने, जो है भूटान को देखिए आप, सबसे अच्छा काम है भूटान को, या नेपाल भी देख सकते हैं आप। नेपाल या भूटान क्या है दोस्तों?
तो नेपाल और नेपाल और भूटान जो है चीन और भारत के बीच में बफर स्टेट है, बफर स्टेट है। क्या है? बफर स्टेट मतलब दो महाशक्तियों के बीच में जो छोटे छोटे देश होते हैं उसी को हम मध्यवर्ती राज्य बोलते हैं। अब हालांकि ये होते तो छोटे राज्य, लेकिन दो बड़ी शक्तियों के बीच में होने के कारण इनका महत्व बहुत बढ़ जाता है, क्योंकि दोनों राष्ट्रों की शक्ति को बैलेंस करने का प्रयास करता है और ये राष्ट्र काफी हद तक इसका प्रयास करता है कि दोनों राष्ट्र आपस में ना लड़े, क्योंकि अगर दोनों राष्ट्र आपस में लड़े ना तो उस मध्यवर्ती राष्ट्र का तो क्या होगा सोच भी नहीं सकते हो, है ना। और हालांकि कई बार व्यवस्था बिगड़ भी जाती है। जैसे देखिए अभी दोस्तों हम अगर नेपाल की बात करें तो नेपाल की सैनिक व्यवस्था कौन संभालता है दोस्तों? भारत ने उसका ठेका लिया हुआ है कि भारत संभालता है सैनिक व्यवस्था पूरी, भारत देख रहा है उसकी सैनिक और अंतरराष्ट्रीय व्यवस्था सब भारत ही देखता है, है ना। उसके बावजूद नेपाल जो है दोस्तों चीन के साथ भी कुछ सौदेबाजी करता है, है ना। तो ये सारी चीजें क्या है कि उसका प्रभाव चीन की तरफ भी है, भारत की तरफ भी है। क्यों? सिर्फ एक ही कारण है। क्या कारण है? और वो मध्यवर्ती राज्य होने का, बफर स्टेट होने का, है ना। तो ये जो मध्यवर्ती राज्य होते हैं दोस्तों, ये भी विश्व स्तर पर बहुत महत्व रखते हैं शक्ति को संतुलित रखने में। मतलब ये राज्य, ये मान लीजिए कि 80% युद्ध के चांस तो ये कम कर देते हैं, 80% चांसेस, है ना। और हालांकि जब कभी व्यवस्था बिगड़ती है तो कभी ऐसा हो जाता है कि जो छोटे छोटे राज्य होते हैं इनका महत्व ज्यादा होता नहीं, मतलब महत्व तो बहुत होता है, लेकिन जब व्यवस्था बिगड़ ही जाएगी तो फिर महत्व किस काम आएगा उसका। ये तो ऐसे टाइम में क्या होता है कि इसका बंटवारा कर लिया जाता है। फिर जो मध्यवर्ती राज्य छोटे छोटे राज्य होते हैं इनका बंटवारा कर लिया जाता है, थोड़ा बहुत हिस्सा उसने जीत लिया, थोड़ा बहुत हिस्सा इधर से जीत लिया, खत्म राष्ट्र, है ना। ऐसा भी होता है कभी कभी, ठीक है ना। तो मध्यवर्ती राज्य मतलब यही होता है दोस्तों कि दो महाशक्तियों के बीच में एक, है ना, एक छोटा सा राज्य, एक छोटा सा देश, उसी को हम मध्यवर्ती राष्ट्र के नाम से जानते हैं। तो शक्ति स्थापित करने के लिए शक्तिशाली शत्रु राज्यों के मध्य, क्या कहा गया है? शक्तिशाली शत्रु राज्यों के मध्य, दोनों तरफ, दोनों तरफ दो शक्तिशाली राष्ट्र है, बीच में एक छोटा सा, एक छोटा सा राष्ट्र है, है ना, बीच में एक छोटा सा राष्ट्र है, इसी को हम यहां मध्यवर्ती राष्ट्र के नाम से जानते हैं। क्लियर है? चलिए, तो शक्ति स्थापित करने के लिए शक्तिशाली शत्रु राज्यों के मध्य में मध्यवर्ती राज्य का निर्माण करना भी जरूरी होता हो जाता है। इस मध्य राज्य का, है ना, इस मध्यवर्ती राज्य का बहुत महत्व बढ़ जाता है। ये राष्ट्र कमजोर होते हुए भी शक्तिशाली राष्ट्रों के बीच स्थित होने से संघर्ष की स्थिति को बहुत कम कर देते हैं, ठीक है ना। तो इन राज्यों की स्थिति कमजोर और खतरे में, हमेशा खतरे में रहती है, कमजोर तो रहती है, साथ में खतरे में बहुत रहती है, है ना। क्यों? क्योंकि कभी-कभी इनको आपस में बांट लिया जाता है, हमेशा इनको टेंशन सताती रहती है, पता नहीं कौन से, कौन सी महाशक्ति की या कौन से देश की सटक जाए और वो हम पर हमला करके कब्जा ही कर ले, है ना। हालांकि बेसिकली अब व्यवहारिक रूप से ऐसा होता नहीं है, लेकिन हो भी सकता है न, मतलब असंभव सी बात नहीं है ये, है ना। तो इसीलिए इसीलिए दोस्तों ये मध्यवर्ती राज्यों को लेकर के हाल्स्टी ने एक परिभाषा दी है, कहा है कि दो शक्तिशाली राज्यों को संतुलित रखने में मध्यवर्ती राज्यों का विशेष महत्व होता है। तो ये हाल्स्टी की जो परिभाषा है ना, सिंपल है, इसको याद रखिएगा, इसमें कोड करेंगे नंबर, अच्छे नंबर की संभावना बढ़ जाती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों बताइएगा मुझे इन पांचों साधनों में कोई कंफ्यूजन आपको अब आएगी? मेरे ख्याल से तो पांच तक तो अब कोई कंफ्यूजन नहीं आना चाहिए, है ना। ये लास्ट वाला बचता है दोस्तों निशस्त्रीकरण का, निशस्त्रीकरण का। तो एकमात्र ये साधन मुझे उचित लगा पूरे शक्ति संतुलन स्थापित करने में। जो भी विद्वानों ने साधन बताए हैं उन साधनों में एक ही साधन ऐसा है जो होना चाहिए, बाकी सारे साधन तो नकारात्मक ही भूमिका अदा करते हैं। मतलब अब समझिए ना कि प्रत्येक राष्ट्र के द्वारा जो है अनलिमिटेड रूप से मतलब कि हथियारों की इस अंधी दौड़ में भाग लेकर के और अपने आप को शक्तिशाली बनाना किस प्रकार से शक्ति संतुलन के लिए सही रहेगा? बिल्कुल सही नहीं। क्यों? क्योंकि चलिए ठीक है, आज शक्ति संतुलित है, कल से बिगड़ गई तो क्या होगा भाई? प्रत्येक राष्ट्र शक्तिशाली है, एक दूसरे पर हमला करेंगे, सब दुनिया खत्म, है ना। और आजकल तो परमाणु शक्ति है लोगों के पास में, सभी राष्ट्रों के पास में, तो चुटकी बजाते ही आंख खुली और बंद हुई और दुनिया समाप्त, ऐसा भी हो सकता है ना। तो सारे साधन तो नकारात्मक दृष्टि के अनु, मतलब नकारात्मक भूमिका ही अदा कर रहे थे, लेकिन एकमात्र ऐसा साधन है शक्ति संतुलित स्थापित करने का जो आज के परिदृश्य में तो असंभव लगता है, लेकिन बहुत ही शानदार है। क्या है? निशस्त्रीकरण। इसका मतलब क्या होता है दोस्तों? एक तो ये होता है कि शस्त्रों के बीच में संतुलन बनाइए, शस्त्रों के बीच में जो महाशक्तियां हैं, जो महाशक्तियां हैं वो अपने अस्त्र शस्त्र समाप्त करें, या कहें कि पूरे विश्व में से ही अस्त्र शस्त्र लड़ने के जितने भी सामान है सब खत्म कर दो। जब किसी के पास में अस्त्र शस्त्र नहीं होंगे तो युद्ध होने की संभावना ही नहीं रहेगी और मानव अस्तित्व, मानव जाति का अस्तित्व जो है स्थायी हो जाएगा, है ना, मानव जाति का अस्तित्व स्थायी हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो निशस्त्रीकरण का जो साधन है शक्ति संतुलन स्थापित करने का, ये अन्य साधनों की अपेक्षा सबसे बेहतर साधन इसको माना जा सकता है, है ना। तो शक्ति संतुलन का एक तरीका यह है, शक्ति संतुलन का एक तरीका यह है कि शक्तिशाली राष्ट्रों को, एक मिनट, ओके, तो शक्ति संतुलन का एक तरीका यह है कि शक्तिशाली राष्ट्रों की शक्ति को कम कर दिया जाए। किसकी? जो महाशक्तियां हैं, है ना, जो महाशक्तियां जो परमाणु शक्ति से लेस है उनकी शक्ति को कम कर दिया जाए, और ऐसा ऐसा सिर्फ और सिर्फ निशस्त्रीकरण के द्वारा ही किया जा सकता है। अब मैंने प्रारंभ में आपको एक बात बोली थी कि ये असंभव तो लगता है। असंभव क्यों लगता है दोस्तों? क्योंकि ये निशस्त्रीकरण जैसा कार्य कौन कर सकता है? तो कोई भी अंतरराष्ट्रीय संस्था कर सकती है, अंतरराष्ट्रीय संस्था ही कर सकती है इस कार्य को, है ना। और जैसे कि यूएनओ, यूएनओ यूएनओ जैसी संस्था कर सकती है, लेकिन दोस्तों इस यूएनओ में भी किसका वर्चस्व है? इनका वर्चस्व महाशक्तियों का ही रहता है, जैसे कि यूएसए का मान लीजिए या रूस का मान लीजिए, इनका ही तो वर्चस्व रहता है यहाँ पर। तो अब इनके पास ही हथियार है, तो ये क्यों चाहेंगे कि निशस्त्रीकरण स्थापित हो जाए विश्व में? इसलिए मैंने बोला कि ये असंभव है, लेकिन अगर हो जाए तो बोलने में हमारा कुछ नहीं जाता, पढ़ लीजिए आप लोग भी, है ना, अच्छा साधन है ये, असंभव है बट अच्छा साधन है, है ना। अगर ऐसा हो जाए तो ये मान लीजिए कि ये जो दुनिया है ये अमर हो जाएगी, ऐसा मान के चल सकते हो आप, ठीक है। तो शस्त्रों के निर्माण करके करके भी आक्रमणकारी राष्ट्रों के विरुद्ध सुरक्षा व्यवस्थाओं को मजबूत बनाया जा सकता है, ठीक है ना। शस्त्रों का निर्माण करके, अब समझिए यहाँ पर एक उल्टी गंगा बह रही यहाँ पर, शस्त्रों का निर्माण करके भी आक्रमणकारी राष्ट्रों के विरुद्ध सुरक्षा व्यवस्थाओं को मजबूत बनाया जा सकता है, लेकिन वास्तविक संतुलन तभी स्थापित हो सकता है जब राष्ट्रों की अंधी, शस्त्रों की, माफ करना, शस्त्रों की जो अंधी दौड़ है उस पर रोक लगा दी जाए, ठीक है ना। तो इससे पहले जितने भी हमने पांच साधनों की बात की है वो सब कहीं ना कहीं शक्ति से संबंध रखते हैं, शक्ति बढ़ाने से संबंध रखते हैं, लेकिन उन सबसे हम शक्ति को संतुलित तो कर सकते हैं लेकिन हमेशा के लिए नहीं कर सकते। लेकिन अगर वास्तविक शक्ति संतुलन हम चाहते हैं तो फिर निशस्त्रीकरण लाना ही होगा। आई होप क्लियर होगा। चलिए अगर क्लियर है दोस्तों तो अब आगे बढ़ेंगे और अब बात करेंगे अंतरराष्ट्रीय व्यवस्था के रूप में इसके मुख्य, माफ करें, शक्ति संतुलन की स्थापना की आवश्यकता क्यों है, है ना। शक्ति संतुलन स्थापित करने की विश्व स्तर पर आवश्यकता क्यों है, इस पर अब चर्चा करेंगे। दोस्तों स्टूडियो की लाइट जा चुकी इसलिए कैमरा बंद हुआ है, माइंड ना करें, बस ये दो कंसेप्ट है, इसको जल्दी से कवर कर ले ताकि आपका सेशन कंप्लीट हो जाएगा, है ना। चलिए, चूंकि सिस्टम जो है दोस्तों बैटरी से चलता है, इस कारण से आपकी क्लासेस कंटिन्यू हो रही है, है ना। सिर्फ कैमरा डायरेक्ट लाइट से अटैच रहता है तो लाइट के जाने पर कैमरे कैमरा बंद हो ही जाता है, ठीक है ना। तो कभी-कभी हैंग भी होने की समस्या हो जाती है कैमरे की, तो उसको माइंड करके छोड़िए, आपको उसको कंसेप्ट समझने पर फोकस करें, है ना, बिल्कुल समझ आएगा। अब देखिए दोस्तों कि विश्व स्तर पर शक्ति संतुलन को क्यों स्थापित करें, भाई जरूरत क्या है, इसकी आवश्यकता क्यों है। तो देखिए अंतरराष्ट्रीय व्यवस्था के रूप में इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, किसका, शक्ति संतुलन का क्या उद्देश्य है? मुख्य उद्देश्य है पूरे विश्व में सुरक्षा और शांति स्थापित करना। पूरे विश्व में सुरक्षा और शांति स्थापित करने की जब बात आती है दोस्तों तो हमें शक्ति संतुलन की याद आती है, है ना। तो इस शक्ति संतुलन से क्या होगा, इससे जो राष्ट्र है, जो देश है, उनकी स्वतंत्रता की रक्षा होगी, विश्व शांति में सहयोग होगा, विश्व शांति में सहयोग होगा। शक्ति संतुलन स्वतंत्र राज्यों में ऐसा वितरण है जिससे एक राष्ट्र इतना शक्तिशाली कभी नहीं बनेगा जिससे कि वो दूसरे पर हावी हो सके। इसलिए विश्व स्तर पर शक्ति संतुलन की नितांत आवश्यकता है।
आई होप क्लियर होगा इतना, ठीक है ना। चलिए अब कुछ बिंदुओं के माध्यम से हम देखते हैं कि शक्ति संतुलन स्थापित करने के पीछे क्या-क्या तर्क दिए जा सकते हैं दोस्तों। तो पहला तर्क ये है कि युद्ध को रोकने के लिए सबसे ज्यादा अगर कुछ आवश्यक है तो वो शक्ति संतुलन है। शक्ति संतुलन व्यवस्था की हम बात इसलिए करते हैं कि ये युद्ध को रोकने में एक कारगर हथियार साबित होता है, युद्ध रोकने में कारगर हथियार साबित होता है, ठीक है ना। तो शक्ति संतुलन की व्यवस्था युद्धों को रोकने में सहायक है। फ्रेडरिक के ने एक परिभाषित करते हुए इस तथ्य को इस प्रकार से कहा है कि युद्ध तभी उत्पन्न होते हैं जब देश बहुत अधिक शक्ति प्राप्त कर लेते हैं, है ना। और शांति की जड़ें भी शक्ति संतुलन के सिद्धांत में ही रहती है कि जब देशों के पास में बहुत अधिक शक्ति आ जाती है तो उन्हें गुरूर हो जाता है और वो अन्य राष्ट्रों को भी अपना बनाना चाहता है, वहीं से जो है युद्ध की स्थिति पनपना स्टार्ट हो जाती है। तो दोस्तों इस प्रकार से युद्ध ना हो, विश्व में शांति स्थापित रहे, इसके लिए शक्ति सिद्धांत नितांत आवश्यक है। क्लियर है? तो विश्व युद्ध के समय भी दोस्तों यदि संतुलन व्यवस्था बनी रहती, जब विश्व युद्ध हो रहे थे प्रथम और दूसरा विश्व युद्ध, उस समय अगर शक्ति संतुलन की स्थिति बनी रहती तो युद्ध हमें कभी देखने को नहीं मिलते, इतना भयानक विनाश हमें कभी देखने को नहीं मिलता। तो शक्ति संतुलन जब तक बना रहता है तब तक युद्ध का खतरा हमेशा टलता रहता है, टलता रहता है ना, समाप्त नहीं होता, टलता रहता है। क्लियर है? क्योंकि हम इसकी विशेषताओं में चर्चा कर चुके थे कि शक्ति संतुलन जो है स्थायी नहीं होता है, है ना, परिवर्तनशील होता है, ठीक है ना। शक्ति संतुलन हमेशा अगर एक बार बना दिया गया तो वो हमेशा नहीं बना रहेगा, बल्कि वो ऊपर नीचे होता रहता है उसका ग्राफ। चलिए अगली शर्त पर बात करें तो अगली शर्त है दोस्तों, शक्ति संतुलन को सुरक्षा की प्राप्ति के लिए अपनाया जाना चाहिए, है ना। भाई शक्ति संतुलन अन्य जो छोटे राष्ट्र होते हैं, गरीब राष्ट्र होते हैं, उनकी सुरक्षा कौन करेगा? शक्ति संतुलन बना रहेगा तो उनकी सुरक्षा की गारंटी अपने आप रहेगी पूरे विश्व स्तर पर, है ना। तो ये सिद्धांत जो है लड़ाई के स्थान पर समझौते को महत्व देता है। जो शक्ति सिद्धांत है, शक्ति संतुलन का सिद्धांत है, ये लड़ाई अर्थात युद्ध की अपेक्षा समझौते को महत्व देता है। तो कभी-कभी युद्ध शांति व शक्ति संतुलन के लिए जरूरी भी हो जाते हैं। हालांकि वो एक अलग बात है कि शक्ति संतुलन स्थापित करने के लिए भी कभी-कभी युद्ध लड़े जाते हैं, वो एक अलग मैटर है। वो युद्ध की तो आवश्यकता है विश्व में, जिससे कि शक्ति संतुलन बना रहे। क्लियर है? चलिए अगली जो तीसरी शर्त है, तीसरी शर्त है वो दोस्तों कुछ इस प्रकार से है कि यह अंतरराष्ट्रीय कानून की रक्षा के लिए भी आवश्यक है। किसके लिए आवश्यक है दोस्तों? अंतरराष्ट्रीय कानून की रक्षा के लिए। क्यों आवश्यक है अंतरराष्ट्रीय कानून? मतलब क्या? अरे भाई जैसे हम जब यूएनओ की बात कर रहे थे, यूएनओ की बात करें तो अब ये क्या यूएन अंतरराष्ट्रीय संस्था है, इसके द्वारा जो कानून प्रेषित होते हैं, जो कानून लागू होते हैं, वो पूरे विश्व पर लागू होते हैं, विश्व के सभी देशों पर लागू होते हैं, जो भी देश इसके सदस्य है, है ना।
तो इस, इन कानूनों का कोई एक राष्ट्र तो है नहीं जो इस कानून की रक्षा करेगा। तो इसकी रक्षा करने के लिए भी विश्व में शक्ति संतुलन अगर बना रहता है तो ये विश्व संस्थाओं से जो कानून लागू होते हैं इनकी रक्षा की जा सकती है, है ना। तो अंतरराष्ट्रीय कानून के अस्तित्व के लिए शक्ति संतुलन एक अनिवार्य अवस्था होती है, क्योंकि अंतरराष्ट्रीय कानून को लागू कराने वाला कोई एक राष्ट्र नहीं होता, कोई एक केंद्रीय सत्ता नहीं होती है। अतः शक्ति संतुलन द्वारा किसी भी राष्ट्र को सर्वशक्तिशाली होने से रोका जा सकता है, ठीक है ना। तो अंतरराष्ट्रीय कानून शक्ति, कानून शक्ति संतुलन के लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। I hope दोस्तों पूरा क्लियर हो पा रहा होगा। दो बिंदु इसके और है, दो शर्तें और उनको भी डिस्कस कर लेते हैं फटाफट। चलिए चौथी इसकी जो शर्त है वो है कि डायरेक्ट फेडल और लिंकन पर चलते हैं दोस्तों। इन्होंने इसको लेकर के कुछ शब्द कहे हैं कि इसने अर्थात शक्ति संतुलन ने युद्धों को, कई बार युद्धों को रोका है, है ना, और युद्धों से होने वाली क्षति से हमें बचाया है, दूसरे राज्यों की स्वतंत्रता की रक्षा की, राज्यों के समूह द्वारा अनुचित प्रभाव पर रोक लगाई है। मतलब कुल मिलाकर के जो भी आक्रमणकारी राष्ट्र है उन पर इन्होंने रोक लगाई है और कई बार हमें युद्ध के विनाश से शक्ति संतुलन ने बचाया है। लिंकन साहब का कहना है ऐसा, है ना। तो इस तरह इसने बहुराज्यीय व्यवस्था को बनाए रखने में सहायता दी है। बहुराज्यीय व्यवस्था मतलब विश्व में सभी राज्यों का अस्तित्व बना रहे, स्वतंत्रता पूर्वक बना रहे, उनकी संप्रभुता की रक्षा होती रहे, इसकी व्यवस्था भी शक्ति संतुलन ने की है। I hope clear यहां तक का, ठीक है ना। चलिए पांचवा पॉइंट है इसका कि यह कहा जा सकता है कि शक्ति संतुलन स्वाभाविक व अनिवार्य है, इसलिए इससे सारे अंतरराष्ट्रीय समाज का हित साधन होता है। मार्टन केपलन का कहना है कि किसी राष्ट्र को अधिक शक्तिशाली बनने से रोकने में प्रत्येक राष्ट्र का हित है। क्लियर दोस्तों? इसमें अब बताइए मुझे, इतनी इजी लैंग्वेज में आपको आपकी पुस्तकों में इतनी इजी लैंग्वेज नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी दोस्तों आपकी पुस्तकों में इतनी इजी लैंग्वेज। और हाँ एक बात है ना, कंफ्यूज मत हो जाइएगा यार, ये जो पॉइंट है ये मिसप्रिंट हो चुका है ये, ठीक है ना। ये आवश्यकता है ना, शक्ति संतुलन की आवश्यकता, ये अर्थ नहीं है, इसको ध्यान दीजिएगा, ये अर्थ नहीं है, ये शक्ति संतुलन की स्थापना के की आवश्यकता वाली शर्तें थी, ठीक है ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आगे है गुण दोष, गुण दोष। तो एक एक करके दोस्तों इन पर भी हम डिस्कस करेंगे, एक एक करके इनको भी डिस्कस करेंगे। चलिए आ जाते हैं वापस से और सभी पॉइंटों को फिर से हम कंटिन्यू करते हैं दोस्तों। अब हम चर्चा करेंगे, देखिए आवश्यकता पर चर्चा हो चुकी है कि विश्व स्तर पर इसकी आवश्यकता क्यों है, ये बात हम कर चुके हैं पांच बिंदुओं के माध्यम से, है ना। अब आगे बात करने वाले हैं कि जो शक्ति संतुलन है इसके क्या गुण है, मतलब क्या लाभ है और क्या दोष है, क्या हानि होती है इनसे।
तो ये चर्चा भी बहुत ज्यादा आवश्यक है, क्योंकि कई बार देखा गया है कि ये आपके सिलेबस में, मतलब आपको सीरीज में पढ़ने को तो नहीं मिलता है, इसकी तैयारी से आप वंचित रह जाते हैं और एग्जाम में इससे संबंधित प्रश्न देखने को मिलते हैं, फिर आप निराश हो जाते हैं, है ना। तो हमारे साथ यहाँ पर आपको निराश होने की कोई आवश्यकता नहीं रहेगी, प्रत्येक बिंदु पर यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा। चलिए इस पर भी दोस्तों एक एक करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे शक्ति संतुलन के क्या-क्या फायदे हैं, क्या-क्या लाभ है या क्या-क्या गुण है। तो गुणों के अंतर्गत हम चार बिंदुओं पर बात करने वाले हैं। चार बिंदु कौन-कौन से होंगे दोस्तों? शांति व्यवस्था बनाए रखने में सहायक पहला, दूसरा है छोटे राज्यों की रक्षा करता है ये, तीसरा है अंतरराष्ट्रीय कानून के पालन में भी ये सहायक है, और चौथा है व्यापार में वृद्धि, अंतरराष्ट्रीय स्तर पर व्यापार करने में भी वृद्धि करता है। क्लियर है ना? तो इन चार बिंदुओं के माध्यम से हम इनके गुण देखने का प्रयास करते हैं। ज्यादा समय नहीं लगेगा, थोड़ी सी क्लास और आगे चलने वाली, बस जल्दी से क्लास कंप्लीट हो जाएगी, डोंट वरी, थोड़ा निश्चिंत होकर के बैठे। चलिए, जानता हूँ थोड़ा समय ज्यादा हो चुका है, थोड़ा सा स्पीड से भी ले लेंगे, डोंट वरी। चलिए, पहला था दोस्तों शांति व्यवस्था बनाए रखने में सहायक। तो ये माना जाता है कि शक्ति संतुलन से संसार के सभी भागों में सामंजस्य स्थापित हो सकता है। शक्ति संतुलन अगर स्थापित किया जा सके तो हम ये मानकर चलते हैं कि पूरे विश्व में हम शांति व्यवस्था को स्थापित कर सकते हैं। सभी पक्ष लगभग एक समान शक्तिशाली होने के कारण युद्ध नहीं होंगे। भाई अगर सभी देश एक समान शक्तिशाली होंगे तो कोई क्यों किसी पर हमला करेगा, कोई किसी पर युद्ध करेगा। लेकिन ऐसी व्यवस्था हालांकि सही नहीं है, क्योंकि शक्ति संतुलन का तो यही विशेषता है कि अगर शक्ति संतुलन स्थापित हो जाता है तो इसका मतलब क्या होगा कि सारे सभी राष्ट्रों की शक्ति एक समान हो जाएगी, बैलेंस हो जाएगी, तो युद्ध नहीं, नहीं होंगे। ठीक है, तो शक्ति संतुलन शांति स्थापित करने में पूरे विश्व स्तर पर सहायता प्रदान करता है। पहला पॉइंट क्लियर। दूसरा है छोटे राज्यों की सुरक्षा। तो शक्ति संतुलन होने से क्या होता है कि जो छोटे छोटे राज्य होते हैं, जो निर्बल राज्य होते हैं, है ना, तो शक्तिशाली राज्य के साथ सैनिक संधि के द्वारा या किसी अन्य रूप से वो अन्य शक्तिशाली राष्ट्रों से जुड़ जाते हैं। इससे छोटे राज्यों की सुरक्षा तो होती ही होती है, साथ ही साथ उनके विकास के मार्ग भी खुल जाते हैं, है ना। जो छोटे राष्ट्र होते हैं, जो निर्धन राष्ट्र होते हैं, वो जब संधियों के माध्यम से या किसी अन्य समझौते के माध्यम से जब शक्तिशाली राष्ट्रों से मिलते हैं तो उनकी रक्षा तो हो ही जाती है, साथ ही साथ में उनके उनका विकास भी होता है। आई होप कोई कंफ्यूजन नहीं होगी, सिंपल लैंग्वेज में है, ठीक है ना। अगला है अंतरराष्ट्रीय कानून के पालन में सहायक। अंतरराष्ट्रीय कानून के पालन में सहायक मतलब क्या? वही यूएनओ ने जो कानून बना दिया उसका पालन कब होगा? जब पूरे विश्व में शांति व्यवस्था स्थापित रहेगी। सीधी सी बात है यार, देखिए जब शांति का वातावरण रहेगा पूरे विश्व में तो हर एक कानून का पालन होता है, है ना। अराजकता कभी भी कानून कानून की हितैषी नहीं होती दोस्तों, याद रखिएगा। किसी भी राष्ट्र को एग्जाम्पल ले ले, ले सकते हैं आप लोग, है ना। जिस राष्ट्र में अराजकता है।
जहां की शासन व्यवस्था अपना सही कार्य नहीं करती है, उस देश में कानून का पालन कभी नहीं होता है उचित रूप से। याद रखिएगा, जब जनता में, जब जनता दोस्तों सक्षम होती है, कहें कि जब उस राष्ट्र विशेष में भी जब शांति व्यवस्था स्थापित हो जाती है तो उसके बाद कानूनों का पालन भी व्यवस्थित रूप से होता है। इसलिए कहा गया है कि चाहे वो एक राष्ट्र की बात हो, चाहे वो अंतरराष्ट्रीय स्तर की बात हो, अगर, अगर शांति व्यवस्था है, वातावरण अगर उचित है, शांति, शांति के लायक अगर वातावरण है, तो हम कानूनों के पालन को लेकर के निश्चिंत हो सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है व्यापार व्यवसाय में भी वृद्धि। जी हाँ, व्यापार व्यवसाय में वृद्धि होती ही है, क्योंकि शक्ति संतुलन होगा तो युद्ध रुकेंगे। भाई युद्ध रुकेंगे तो कुछ तो करेंगे ना राष्ट्र, क्या करेंगे भाई, अपना विकास ही करेंगे। सैनिक रूप से नहीं, हथियारों के रूप से नहीं, तो आर्थिक रूप से शक्तिशाली बनेंगे, है ना। तो इसमें भी क्या होता है कि छोटे छोटे राज्य या अन्य विभिन्न राष्ट्रों का एक दूसरे में मिलना जुलना होता है। इससे एक दूसरे राष्ट्र में व्यापार और व्यवसाय में जो है वृद्धि होना तय हो जाती है। जब तनाव कम होता है तो व्यापार बढ़ जाता है। सीधी सी बात, जब तनाव कम होगा तो व्यापार बढ़ेगा ही, है ना। तो शक्ति संतुलन के कारण राज्यों के मध्य में तनाव तो रहता है, पर सामान्यतः युद्ध नहीं होता। तनाव शैथिल्य की अवस्था में राज्यों के बीच में व्यापार व्यवस्था में जो है वृद्धि होती है। जो छोटे राज्य शक्तिशाली राज्यों के साथ संपर्क में आते हैं, उनका आर्थिक विकास, उन्हें आर्थिक विकास में काफी सहायता मिल जाती है। ठीक है ना। कोई ऐसी टर्म नहीं है जो आपको परेशान करे या उलझा दे। सिंपल, एकदम सिंपल शब्दों में है, पढ़ेंगे उससे ही आपका एक मैटर पूरा क्लियर हो जाएगा। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों शक्ति संतुलन के दोष पर। अब जरा हम देख ले, अभी तक हमने शुरू से दोनों भाग में अभी तक हमने एक ही बात देखी है कि शक्ति संतुलन आवश्यक है, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, है ना, कि बहुत आवश्यकता है इसकी और हमेशा ये सपोर्ट करता है। लेकिन इसकी जो आलोचना कौन करेगा यार, इसके हानि भी तो देखिए, लाभ देख लिए ना आपने, हानि भी देखी है। और मैं तो हमेशा, मैंने आप लोगों को बताया ही है कि जिस किसी भी तथ्य की विशेषता होती है ना, जिसके गुण होते हैं उसके अवगुण भी होते ही होते हैं, क्योंकि एक पलड़े वाला, मतलब एक पलड़े वाला सिक्का कभी हो ही नहीं सकता है यार। सिक्के के दो पहलू जैसे कहते हैं ना, एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, एक पहलू वाला कोई सिक्का देखा है आप लोगों ने? पॉसिबल ही नहीं है ना। तो इसी प्रकार से जिस किसी तथ्य के गुण होंगे तो दोष 100% होंगे ही होंगे। तो उन दोषों पर भी तो हमें चर्चा करनी है। एग्जाम में तो ये भी पूछे जाएंगे, आलोचनात्मक वर्णन कीजिए, शक्ति संतुलन का आलोचनात्मक वर्णन कीजिए, है ना। चलिए, पहला है तनाव में वृद्धि, तनाव में वृद्धि। दूसरा है शस्त्रीकरण की दौड़।
तीसरे, छोटे राज्यों का उपयोग होता है इसमें, जैसे कि वही बफर स्टेट है ना, बांट लिया जाता है आपस में। शक्ति संतुलन एक सिर्फ एक कोरी कल्पना है, ऐसा कुछ है नहीं वास्तविक, इसका वास्तविक अस्तित्व नहीं है। दूसरा, सर्वोच्च शक्ति, शक्ति जो है सर्वोच्च नहीं है, जो शक्ति संतुलन में बताई गई है, हमेशा महत्व दिया गया है। आइए एक एक करके इसको डिस्कस करते हैं। तनाव में वृद्धि, शक्ति संतुलन के नाम पर प्रत्येक पक्ष या कहें कि प्रत्येक राष्ट्र अपनी शक्ति बढ़ाता रहता है, शक्ति में वृद्धि करता रहता है। उसकी दृष्टि में शक्तिशाली होना ही शक्ति संतुलन स्थापित करना है। उसका मानना यह रहता है कि जब तक वो शक्तिशाली नहीं बन जाएगा ना, तब तक अन्य राष्ट्रों की लेवल में वो नहीं आ पाएगा। और इसी सोच के कारण दोस्तों वो इतना शक्तिशाली होता चला जाता है कि वो बाकी सभी राष्ट्रों को पीछे छोड़ देता है। तो यहां पर फिर शक्ति संतुलन बिगड़ जाता है, है ना। तो जब शक्ति का पलड़ा उसकी ओर झुकेगा तभी उसको यकीन होगा कि हाँ अब शक्ति संतुलन स्थापित हुआ है। ठीक है, अतः सभी राज्य अपनी अपनी शक्ति बढ़ाने में लगे रहते हैं। इससे संसार के कई भागों में तनाव बढ़ता चला जाता है, बढ़ता चला जाता है और फिर वो अंतिम रूप से युद्ध में कन्वर्ट हो जाता है। क्लियर है? तो शक्ति संतुलन के नाम पर क्या हो रहा है, क्या हो रहा है दोस्तों? शक्तिशाली बनने की होड़ लगी हुई है विभिन्न सभी राष्ट्रों के बीच में। अगला है शस्त्रीकरण की दौड़। जी हाँ, शक्ति संतुलन में स्पष्ट तो कहा है, सभी राष्ट्र जो है खुले तौर पर शस्त्रों का निर्माण करेंगे, है ना। शस्त्रों का निर्माण कीजिए और जो पैसा जनता में लगाना चाहिए, अपने देश का विकास करना चाहिए, वो वहां तो मत लगाइए, जनता को भूखे मरने दीजिए और आप बस हथियार खरीदिए विदेशों से, है ना, बस हथियार खिलाइए अपनी जनता को। आज विश्व के बहुत सारे राष्ट्र इस प्रकार की दौड़ में लगे हुए, बहुत सारे राष्ट्र ऐसे करते हैं। उनकी जो जीडीपी है ना, जीडीपी बिल्कुल जीरो पे है। जनता भूखे, मतलब कि अकाल पड़ने का कारण जनता भूखी मर रही है, लेकिन फिर भी वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आते। वो अपनी सेना में वृद्धि कर रहे हैं, अपने हथियारों में वृद्धि कर रहे हैं। अरे भाई तुम भूखे मर रहे हो, तुम्हें कौन लूटेगा यार? पहले अपने देश की वृद्धि तो कीजिए, विकास तो कीजिए देश का, नहीं करते हैं, है ना। और उसको क्या नाम देते हैं? शक्ति संतुलन। शक्ति संतुलन। तो यही तो है शस्त्रीकरण की दौड़, शस्त्रों की दौड़। आज हर कोई राष्ट्र इस शस्त्र बनाने की अंधी दौड़ में लगा हुआ है। और दोस्तों शस्त्र किस प्रकार से उचित हो सकते हैं बताइए? शस्त्र किस प्रकार से विश्व में शांति स्थापित कर सकते हैं? संभव ही नहीं है। शस्त्र तो शस्त्र का ही काम करेगा ना, हथियार हथियार का काम करेगा भाई। तलवार होगी तो तलवार क्या कार्य करेगी? काटने का ही कार्य करेगी ना, वो सुई तो नहीं बन सकती, सिल तो नहीं सकती फटे हुए को, है ना। तो तलवार तलवार का मतलब हथियार हथियार का ही कार्य करेगा। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जो करोड़ों अरबों खरबों जो डॉलर खर्च हो रहे हैं बिना अर्थ के, जो कि जनता के देश के विकास में खर्च होना चाहिए, वो आज अस्त्र शस्त्र बनाने के पीछे वो खर्च किए जा रहे हैं, है ना। तो कुल मिलाकर के, कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि जो शस्त्रीकरण की दौड़ है ये पूरी तरह से अनुचित है, किसी भी राष्ट्र के हित में नहीं है।
तो शक्ति संतुलन स्थापित करने के लिए सभी राज्य अपनी अपनी शक्ति बढ़ाने लगते हैं, है ना। तो इसका परिणाम क्या होता है? इसका परिणाम होता है कि राज्यों के बीच में शस्त्रीकरण की एक दौड़ लग जाती है कि बस मैं भी शस्त्र बना रहा हूं यार, वो इसने ये शस्त्र बनाया, ये हथियार बनाया है, चलो अपन क्यों पीछे रहेंगे, अपन भी बनाएंगे ना, अपन भी परमाणु हथियार जो परमाणु राष्ट्र बनेंगे। तो ये प्रकार की दौड़ लगी रहती है। इससे क्या होता है, अंत, अंत में क्या होता है दोस्तों, बड़े बड़े घातक, जैसे कि परमाणु हथियार बन चुके हैं तो बड़े बड़े घातक शस्त्रों का निर्माण हो जाता है और हर दिन जो है अरबों खरबों डॉलर खर्च हो रहे हैं। अगर इतना पैसा अगर राष्ट्र के विकास में लगाया जाता ना तो राष्ट्र को जरूरत ही नहीं पड़ती हथियार बनाने की, वो आर्थिक रूप से इतना शक्ति संपन्न बन जाता है। और जो आर्थिक रूप से शक्तिशाली होता है ना उसे कोई नहीं छेड़ता, याद रखिएगा दोस्तों, है ना। आर्थिक रूप से जो शक्तिशाली होगा उसे कोई नहीं छेड़ेगा, उसकी सब इज्जत करेंगे। तो आर्थिक रूप से शक्तिशाली बनिए ना। चलिए अगला है छोटे राज्यों का उपयोग। जी हाँ, छोटे राज्यों का उपयोग होते ही जो बड़े बड़े राष्ट्र होते हैं वो छोटे राज्यों का उपयोग करते हैं, मिसयूज करते हैं उनका, है ना, अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए, है ना, गोटियां बना लेते हैं उनको। <laughs> गोटी, जी हाँ, जब अपर स्टेट होती है ना वो गोटियों की काम करती है, एक इधर से मारेगा फिर वो उधर से मारेगा, है ना। तो कंचे खेलते हो ना, तो कंचे वाली जो गोटी ना उसी को बोल रहे हैं यहाँ पर। तो शक्ति संतुलन स्थापित करने के लिए शक्तिशाली राज्य छोटे राज्यों को जो है अपनी गोट बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं? अपनी गोट बना लेते हैं और अपने स्वार्थों की पूर्ति के लिए वो छोटे राज्यों का उपयोग करते हैं, मिसयूज करते हैं। महाशक्तियां छोटे राज्यों पर सैनिक संधियां लाद देती है, उनका विभाजन कर देती है, उनके भीतर जो है तोड़फोड़ करती है, मतलब पूरी तरह से उनका मिसयूज करती है। क्लियर है? अगला है शक्ति संतुलन सिर्फ एक कल्पना है, कोई इसमें वास्तविकता नहीं है। शक्ति संतुलन कितना हुआ, अगर वास्तविकता होती तो इसके मापने की कोई विधि होती, मापने की कोई विधि नहीं। भाई शक्ति संतुलन अभी विश्व में कितना है कुछ नहीं कह सकते, क्या कहोगे? हाँ बस बना हुआ है शक्ति संतुलन, नहीं बिगड़ रहा है, कैसे नापोगे? नापा नहीं जा सकता, मतलब क्या हुआ, ये सिर्फ कल्पना है। ये मानना है कुछ विद्वानों का जो इसकी आलोचना करते हैं, उनका मानना है कि जो शक्ति संतुलन जिस प्रकार की आप बात करते हो ये सिर्फ सोची हुई एक कल्पना मात्र है, इसे नापने की कोई विधि नहीं है, कोई इकाई नहीं है, ये केवल एक कल्पना मात्र है। एक काल्पनिक स्थिति की दौड़ में राष्ट्र दौड़ते रहते हैं, दौड़ते रहते हैं, भेड़ चाल है बस ये। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट एंड लास्ट पॉइंट इसका बच जाता है दोस्तों, वो है सर्वोच्च शक्ति। शक्ति जो है सर्वोच्च नहीं होती और शक्ति संतुलन में शक्ति को ही सर्वोच्च बताया गया है, जबकि सर्वोच्चता किसमें? शांति व्यवस्था में है भाई, अहिंसा में है, हिंसा में थोड़ी ना है। शस्त्रों का प्रयोग हिंसा को जन्म देते हैं और हिंसा किसी भी रूप में सर्वोच्च नहीं हो सकती है। सर्वोच्च तो कौन होगा? अहिंसा होगी, शांति व्यवस्था होगी। तो शक्ति संतुलन की अवधारणा यह है कि शक्ति ही सर्वोच्च होती है, इसलिए प्रत्येक राष्ट्र शक्तिशाली बनने की दौड़ में लगा हुआ है। लेकिन वास्तविक रूप से शक्ति ही सर्वोच्च नहीं है। अंतरराष्ट्रीय जगत में शक्ति के अतिरिक्त और भी कई ऐसे तत्व हैं जो रक्षा करते हैं, जो राज्यों के संबंध को सहज बना देते हैं, सिंपल बना देते हैं। इसलिए उन साधनों की ओर हमारा ध्यान जाना चाहिए जो विश्व स्तर पर शांति स्थापित करने में हमारी मदद करे, सहायता करे।
आई होप पूरा क्लियर होगा, ठीक है ना दोस्तों। चलिए इसी के साथ में हमारी प्रथम इकाई अंतरराष्ट्रीय राजनीति की प्रथम इकाई कंप्लीट हो जाती है। अगले अर्थात कि कल से हम दोस्तों इसकी सेकेंड इकाई, सेकेंड यूनिट स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम बात करेंगे अंतरराष्ट्रीय संबंधों में विचारधारा की भूमिका, ठीक है ना। अंतरराष्ट्रीय विभिन्न राष्ट्रों के संबंधों में जो विचारधारा है उस विचारधारा की भूमिका की हम यहाँ चर्चा करने वाले हैं। बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक होगा दोस्तों, ये भी बहुत मजा आएगा। और मैं बहुत अच्छे से ये बात भी जानता हूं, जब आप पुस्तक अपनी बुक से पढ़ते हैं तो ये टॉपिक भी पूरा आपके सर के ऊपर से जाता है, लेकिन ऐसा है नहीं, क्योंकि आपने इसके बाहरी पहलुओं को देखा, उसकी जो बनावट है आपकी पुस्तक में, जो हार्डनेस है ना, उसको देखा है आपने, इस कारण से आपने एक फ्रेम तैयार कर लिया अपने मस्तिष्क में कि ये बहुत टफ है या समझ नहीं आ रहा है। तो फिर अगर आपने सोच लिया कि टफ है तो फिर वो कभी समझ नहीं आएगा। लेकिन दोस्तों इसे कुछ इंटरेस्टिंग अंदाज में मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊंगा, जिससे कि पूरे एज ए स्टोरी ही इसको व्यवहारिक रूप से समझेंगे। फर्स्ट ईयर में जिस प्रकार से हमने पॉलिटी पढ़ी थी एक आनंद लेते हुए, जिसे सेकेंड ईयर में हमने पूरा एंजॉय करते हुए पढ़ा, उसी प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय पॉलिटी का प्रत्येक टॉपिक उसी अंदाज में हम यहां पर कंप्लीट करेंगे। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में दोस्तों, धन्यवाद, थैंक यू.